Hello friends, welcome to the next study point YouTube channel. Next study point YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो का टॉपिक है TEMPERATURE AND HEAT, ताप तथा उष्मा। ताप तथा उष्मा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आने की संभावनाएं हैं वो सभी आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा जरूर देखें। I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। तो आगे बढ़ते हैं अपने आज के क्वेश्चंस की ओर। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं, तुम्हारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? तुम्हारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, उसके अणुओं के औसत गति ऊर्जा का। किसी वस्तु का ताप उसके अणुओं की औसत गति ऊर्जा का सूचक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु का ताप सूचित करता है कि संपर्क करने पर उष्मा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु में उस वस्तु से प्रवाहित होगी। वस्तु का ताप सूचित करता है कि संपर्क करने पर उष्मा अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु से उस वस्तु में प्रवाहित होगी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु के ताप की वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की, हमारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, उसमें ऊर्जा बढ़ गई है। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा। किसी वस्तु के ताप की वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की उष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणुओं, तो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, उसके अणुओं की चाल घट जाती है। जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणुओं की चाल घट जाती है और जब किसी वस्तु को गर्म किया जाता है तो उसके अणुओं की चाल बढ़ जाती है। तो हमारा यहाँ से राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यहाँ वस्तु को ठंडा करने की बात हो रही है इसलिए उसके अणुओं की चाल घट जाएगी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण किसने दिया? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number B, Rutherford. उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है और जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण रमफोर्ड ने दिया। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के टुकड़े को आपस में घिसकर पिघला दिया? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number A, Davy. Davy ने सर्वप्रथम बर्फ के टुकड़े को आपस में घिसकर पिघला दिया। हमारा राइट आंसर होगा friends option number A, Davy. आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कभी कार्य उष्मा में बदलता है तो या उष्मा कार्य में बदलती है, तो किए गए कार्य व उष्मा का अनुपात एक स्थिरांक होता है जिसे उष्मा का यांत्रिक तुल्यांक कहते हैं, इसका मान होगा। तो फ्रेंड्स हमारा यहाँ से राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ जितने भी मान दिए गए हैं ये सभी उष्मीय ऊर्जा का यांत्रिक तुल्यांक हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सही है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए। ये ये जो तीन ऑप्शन दिए हैं ये तीनों गलत हैं, बट ये जो वैल्यू है ये सही है। तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number A, W upon Q equals to J. हमारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण उष्मीय ऊर्जा में होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। एक बार फिर क्वेश्चन रिपीट करते हैं, बाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण उष्मीय ऊर्जा में होता है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण उच्च हो सकता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C, boiler के अंदर उच्च दाब होता है। बाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान उच्च होता है क्योंकि बॉयलर के अंदर उच्च दाब होता है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है क्योंकि? हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, पृथ्वी के भीतर तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स, शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है क्योंकि पृथ्वी के अंदर का तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई सिस्टम में तापमान की इकाई है। तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A kelvin. SI system में तापमान की इकाई केल्विन है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें से कौन ऊष्मा का मात्रक नहीं है? तो ऊष्मा का मात्रक नहीं है तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number D degree Celsius. Degree Celsius ऊष्मा का मात्रक नहीं है। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बाकी जो तीन हैं ये ये तीनों ही ऊष्मा के मात्रक हैं। कैलोरी, किलो कैलोरी और जूल, ये तीनों ही ऊष्मा के मात्रक हैं। बट ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर है कि ऊष्मा का मात्रक नहीं है तो डिग्री सेल्सियस ऊष्मा का मात्रक नहीं है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ताप का एसआई मात्रक है। तुम्हारा राइट आंसर होगा friends option number A kelvin. ताप का एसआई मात्रक केल्विन है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
एक किलो कैलोरी उष्मा का मान होगा। तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी बयालीस सौ जूल, चार हज़ार दो सौ जूल। एक किलो कैलोरी उष्मा का मान जूल में यदि देखें तो बयालीस सौ जूल होगा। एक kilo calorie equals to four thousand two hundred joule होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलप्रपात के अधस्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक होने का कारण है। तुम्हारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, गिर रहे जल की गतिज ऊर्जा ऊष्मा में बदल जाता है या ऊष्मा में बदल देता है। गिर रहे जल की गतिज ऊर्जा ऊष्मा में बदल जाती है, जिस कारण से जलप्रपात के अधस्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक होता है। सो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मियों में ताप छियालीस डिग्री सेल्सियस हो जाने पर भी ऊँट गर्मी से राहत महसूस करता है। तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B. Option number B हमारा राइट आंसर रहेगा, अपने शरीर के ताप को बयालीस डिग्री सेल्सियस बढ़ाकर। ऊँट गर्मियों में छियालीस डिग्री तापमान हो जाता है फिर भी राहत महसूस करता है। कैसे? तो वह अपने शरीर का जो ताप है वह बयालीस डिग्री सेल्सियस बढ़ा लेता है और गर्मियों में भी अपने खुद में राहत महसूस करता है। So friends option number B हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ पर दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक। तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, उसका गलनांक घट जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बर्फ पर दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक घट जाएगा। Option number B, option number A हमारा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना से ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि, तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी का प्रसार गुणांक अधिक होता है। गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना से ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ताप युग्म तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, सीवे के प्रभाव सिद्धांत पर। ताप युग्म तापमापी सीवे के प्रभाव सिद्धांत पर आधारित है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्यधिक तापों की माप किसके द्वारा की जाती है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, पूर्ण विकिरण तापमापी द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, अत्यधिक तापों की माप पूर्ण विकिरण उत्तापमापी द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number C, Stefan के नियम पर। स्टीफेन के नियम पर आधारित है। पूर्ण विकिरण उत्तापमापी स्टीफेन के नियम पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
दूर की वस्तुओं जैसे सूर्य का ताप किसकी सहायता से मापा जाता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी द्वारा। दूर की वस्तुओं सूर्य का ताप पूर्ण विकिरण उत्तापमापी द्वारा मापा जाता है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल को वरीयता क्यों दी जाती है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A, alcohol का द्रवांक निम्नतम होता है। ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल को वरीयता दी जाती है क्योंकि एल्कोहल का द्रवांक निम्नतम होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विकिरण पायरोमीटर में विकिरण पायरोमीटर में कितना तापक्रम मापा जा सकता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी 800 डिग्री सेल्सियस। विक्रम विकिरण पायरोमीटर में 800 डिग्री सेल्सियस का तापक्रम मापा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्मोकपल थर्मोकपल या हिंदी में बोलें तो ताप युग्मक किसके द्वारा बनाया जाता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, दो अदृश्य धातुओं। थर्मोकपल या ताप युग्मक दो अदृश्य धातुओं के द्वारा बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का ताप मापा जाता है। तो सूर्य का ताप मापा जाता है पायरोमीटर द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। पायरोमीटर द्वारा सूर्य का ताप मापा जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, विकिरण तापमापी। विकिरण तापमापी को पायरोमीटर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी मनुष्य का सामान्य तापमान कितना होगा? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए 98 डिग्री फ़ारेनहाइट। किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेल्सियस तापक्रम पर जल के क्वथनांक तथा हिमांक होते हैं। तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B 100 degree Celsius तथा 0 डिग्री सेल्सियस। सेल्सियस तापक्रम पर जल के क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस होगा तथा हिमांक 0 डिग्री सेल्सियस होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप क्या होगा? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number D minus दो सौ तिहत्तर degree Celsius, minus two hundred seventy three degree Celsius. ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप क्या है? हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी तीन सौ दस, three hundred ten kelvin. Kelvin मान में मानव शरीर का सामान्य ताप थ्री हंड्रेड टेन केल्विन रहेगा। फ्रेंड्स केल्विन मान की बात करेंगे तो three hundred ten degree kelvin रहेगा।
और यदि फ़ारेनहाइट की बात करेंगे तो 98 डिग्री फ़ारेनहाइट रहेगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा तापक्रम सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों मापक्रमों में समान है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number D, minus forty degree centigrade या फ़ारेनहाइट, ये दोनों ही बराबर रहेंगे क्योंकि यहाँ बोला है सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों मापक्रमों में बराबर हैं, तो हम minus forty degree centigrade is equals to minus forty degree Fahrenheit कह सकते हैं। हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। न्यूनतम संभव ताप है, तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A minus दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस न्यूनतम संभव ताप है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फ़ारेनहाइट स्केल पर किसी वस्तु का ताप 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस पैमाने पर उस वस्तु का ताप कितना होगा? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C hundred degree Celsius. Hundred degree Celsius हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फ़ारेनहाइट स्केल पर वस्तु का ताप यदि 212 है तो सेल्सियस पैमाने पर वह 100 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं 212 degree Fahrenheit is equals to hundred degree Celsius. Option number C हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेल्सियस पैमाने का ज़ीरो डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल के कितने डिग्री के बराबर होगा? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी बत्तीस डिग्री सेल्सियस। बत्तीस डिग्री सेल्सियस फ़ारेनहाइट के ज़ीरो डिग्री सेल्सियस के बराबर रहेगा। हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स यहाँ से ऑप्शन नंबर बी बत्तीस डिग्री सेल्सियस। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान फ़ारेनहाइट में कितना होगा? तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था 98 डिग्री फ़ारेनहाइट। किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य ताप फ़ारेनहाइट में 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फ़ारेनहाइट तापक्रम पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर उबलते पानी का ताप होता है। तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B hundred degree Fahrenheit. Fahrenheit तापक्रम पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर उबलते पानी का ताप होगा हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट। हाँ राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट तथा आज की वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा क्वेश्चन है, दिल्ली में जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस है तो मसूरी में जल का तापमान कितना होगा? जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस है तो मसूरी में जल का तापमान कितना होगा? तो हमारे यहाँ से राइट आंसर रहेगा friends option number B hundred degree Celsius से अधिक रहेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये हमारे आज की वीडियो का रहा लास्ट क्वेश्चन था। आगे के क्वेश्चंस के लिए पार्ट टू देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि पार्ट टू सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you friends, thanks for watching N S P.